हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. तो बहुत सारे लोगों का नीचे कमेंट सेक्शन पे सवाल होता है कि मैम क्या आप पर्सनल सेशन लेते हैं? यस ऑफ कोर्स, मैं पर्सनल सेशन लेती हूँ और पर्सनल सेशन में टैरो, एस्ट्रोलॉजी, काउंसलिंग, रेमेडीज़ सभी चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं। और one on one session book करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के एंड में मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगी। आपने उस नंबर पे सिर्फ व्हाट्सएप करना है और आपको डिटेल्स मिल जाएंगी और डिटेल्स को फॉलो करके आप one on one session book कर सकते हैं। तो ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. और इस रीडिंग में आप जानेंगे कि खासकर November मंथ में आपकी लव लाइफ से रिलेटेड चीज़ें कैसी रहेंगी, आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप November मंथ की एनर्जीज को बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए जी November मंथ की रीडिंग शुरू करते हैं। चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखेंगे November 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली November मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स है whip and six of swords reverse. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या November स्टार्टिंग में आप स्टक महसूस कर रहे हैं, आप किसी चीज़ से, सिचुएशन से, या फिर कुछ के लिए ये भी हो सकता है इस Relationship से। देखिए मैंने ज़ोर देकर कहा या फिर मैंने आखिर में कहा कि कुछ के लिए, तो सबके लिए नहीं होगा कि आप इस Relationship से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन कुछ के लिए हो सकता है कि आपके मन में थॉट आ रहा है कि भाई आगे बढ़े, लेकिन कहीं आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। कभी-कभी क्या होता है, फिजिकल लेवल पे हमारी बातचीत नहीं हो रही होती है, लेकिन मेंटली, इमोशनली हम अपने Partner की एनर्जी से अपने आप को बाहर नहीं निकाल पाते हैं, हम स्टक महसूस करते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि यू नो फिजिकली बातचीत हो रही है, लेकिन आप इमोशनली, मेंटली यू नो एक डिस्कनेक्ट महसूस कर रहे हैं या फिर एक डिस्टेंस महसूस कर रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं और कुछ के लिए ये भी हो सकता है इस Relationship को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड मूवमेंट को रिप्रेजेंट करता है, तो किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से मूवमेंट नहीं हो रही है, आप स्टक महसूस कर रहे हैं और मन ही मन आपको ऐसे लग सकता है कि एक रिपीटेटिव सा पैटर्न है, यानी कि आपके साथ बार-बार यही चीज़ होती है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि Partner के साथ कुछ टाइम से November स्टार्टिंग में काफ़ी फाइट्स हो रही हैं, जिसकी वजह से आप स्टक महसूस कर रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई अटक गए इस Relationship में, चीज़ें कहीं आगे नहीं बढ़ रही हैं। और कहीं मिड November के लिए यहाँ पे एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि आप बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि बस अब इमोशनल नहीं होना है, अब सेंटिमेंटल नहीं होना है, अब ना दिल से नहीं चीज़ों को डील करना, अब थोड़ा सा दिमाग से चीज़ों को डील करना है।
एक क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं, एक क्लैरिटी आ रही है और डीपर लेवल के लिए हाउस का कार्ड कहता है आपको ऐसा लग सकता है कि भाई अब ना Relationship में अगर कंफर्ट नहीं है, Relationship में अगर सेफ्टी नहीं है, सिक्योरिटी नहीं है, तो फिर उस Relationship का कोई फ़ायदा नहीं है। यानी कि मन ही मन आप सेफ्टी, सिक्योरिटी, कंफर्ट Partner के साथ Relationship में चाहते हुए दिख रहे हैं, या फिर अगेन आपको ऐसा लग सकता है कि भाई you know ये चीज़ें अगर नहीं है इस Relationship में तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है इस Relationship का। तो इन्हीं सब चीज़ों को मन ही मन चाहते हुए, इन्हीं सब चीज़ों पे फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और जब इसी पॉइंट ऑफ व्यू से आप चीज़ों को बहुत नज़दीक से देख रहे हैं अपने Partner के साथ, तो आपको ऐसे लग रहा है कि बहुत सारे इश्यूज़ हैं, बहुत सारे मसले हैं, चीज़ें वैसे नहीं हैं जैसे आप सोच रहे हैं या फिर जैसे आप सोच रहे थे। तो फिर से मैं कहूँगी मैग्नीफायर का कार्ड कहता है कि बहुत नज़दीक से जब आप चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं, जब आप देख रहे हैं, तो आपको बहुत सारी खामियां, बहुत सारे इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि ये Relationship या फिर आपके Partner वो नहीं हैं जो आप चाहते हैं या फिर जो आप सोच रहे थे, और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी आपका दिल थोड़ा सा टूटता हुआ दिख रहा है, आप थोड़े से मायूस होते हुए दिख रहे हैं, आप किसी चीज़ को लेकर हर्ट होते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए, इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना क्योंकि ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ November मंथ की रीडिंग है और थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं November एंड की ज़्यादा बात करता है। ओवरऑल ही November मंथ में कहीं इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं, बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, माइंड से ज़्यादा अप्रोच करते हुए दिख रहे हैं, चीज़ों को एनालाइज ज़्यादा करते हुए दिख रहे हैं और एक क्लैरिटी या तो आ रही है या फिर लाना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है हैंगमैन रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि आपके Partner स्टक महसूस कर रहे हैं। उनको ऐसे लग सकता है कि भाई उन्होंने बहुत कॉम्प्रोमाइज़ आपके लिए करे, इस Relationship के लिए करे, और उनको आपसे you know वो एक आउटकम, वो एक रिजल्ट नहीं मिल रहा जो वो डिज़र्व करते हैं, जो वो चाह रहे हैं। और कहीं इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी काफ़ी बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं, बहुत एक लिमिटेशंस उनको महसूस हो रही हैं। जैसे होता है ना, कभी-कभी हम बहुत कुछ करना चाहते हैं, नहीं कर पाते हैं। कभी-कभी सोसाइटी की तरफ से लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, कभी-कभी घर वालों की तरफ से होती हैं, कभी-कभी रिलीजन की तरफ से होती हैं। तो कहीं फिर से मैं कहूँगी बहुत स्टक आपके Partner भी कहीं November मंथ में महसूस करते हुए दिख रहे हैं और कॉम्प्रोमाइजेज, एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं, चीज़ों को देखने का नज़रिया बदलना चाह रहे हैं या फिर बदल रहे हैं। एंड काफ़ी कंफ्यूज भी किसी चीज़ को लेकर रहते हुए दिख रहे हैं। डीपर लेवल के लिए आउल एंड डाइस के कार्ड्स कहते हैं, जो भी एक्सटर्नल फ्रंट में सिचुएशन हो, बहुत समझदारी से चीज़ों को डील कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं और उनको ऐसा लग रहा है कि भाई जो भी वो चाह रहे हैं इस Relationship में उसके लिए उनको बहुत रिस्क लेने पड़ेंगे, उनको बहुत चांस लेने पड़ेंगे। ये इतना you know easy नहीं है, बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस हैं और शायद November मंथ में इतना मेंटली you know इन सब चीज़ों के लिए वो रेडी नहीं रहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि रिस्क लेने के लिए रेडी नहीं रहते हुए दिख रहे हैं, कॉम्प्लिकेशंस को फेस करने के लिए रेडी नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। कहीं you know जो भी इश्यूज हैं उनको ऐसा लग रहा है पता नहीं ये सॉल्व होंगे नहीं होंगे, या ये कभी सॉल्व ही नहीं होंगे, या उनको बहुत एफर्ट करना पड़ेगा, या फिर से मैं कहूँगी रिस्क लेना पड़ेगा। और यही सब चीज़ें उनको काफ़ी कंफ्यूज करती हुई दिख रही हैं। एंड यहाँ पर बेड का कार्ड कहता है आपके साथ फिजिकल इंटीमेसी चाह रहे हैं, फिजिकल कनेक्ट चाह रहे हैं। एंड बेड भी कहीं कंफर्ट की बात करता है, जिस तरीके से आप कंफर्ट सीक कर रहे हैं Relationship में, आपके Partner भी कंफर्ट सीक कर रहे हैं। एंड कहीं एंड November के लिए पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि काफ़ी इमेच्योर उनकी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, थोड़े से डिफेंसिव हो रहे हैं। अगर आप लोगों की बातचीत हो रही है, क्योंकि देखिए आप दोनों के ही कार्ड्स बहुत ग्रेट नहीं रहते हुए दिख रहे हैं, तो बहुत सारे चांसेस हैं कि आप लोगों की उतनी बातचीत नहीं हो रही, और जो भी बातचीत हो रही है आपके Partner का एंड November में खासकर कम्युनिकेशन काफ़ी ब्लंट, काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड रहता हुआ दिख रहा है, इमेच्योर बिहेवियर उनका रहता हुआ दिख रहा है। और ये भी हो सकता है देखिए कि उनका बहुत इमेच्योर बिहेवियर है, या फिर वो कुछ ऐसी बातें कह रहे हैं, कर रहे हैं जिसकी वजह से आप हर्ट हो रहे हैं, क्योंकि आपके लिए थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, आपके Partner के लिए पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। एंड अब देखते हैं कि November मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए November मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है माउंटेन, और ये कार्ड कहता है इश्यूज हैं, चैलेंजेस हैं, कुछ रुकावटें हैं, कुछ मसले हैं, और शायद आप लोग अपने अपने लेवल पे इन मसलों को you know face करना चाह रहे हैं, डील करना चाह रहे हैं, और थोड़ा सा you know practical realistic होके चीज़ों को ज़्यादा कहीं स्टार्टिंग November में इंडिपेंडेंटली चीज़ों को ज़्यादा डील करना चाह रहे हैं। एंड मिड November के लिए clover and queen of cups के कार्ड्स कहते हैं कि थोड़ा सा एक लकी फेज आ सकता है, या फिर मन में ऐसी फीलिंग आ सकती है चलो भाई चांस ले लेते हैं, चलो भाई रिस्क ले लेते हैं, और बहुत इमोशनल, बहुत सेंटिमेंटल, या तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक, या फिर जो फीमेल है वो होती हुई दिख रही हैं। और हो सकता है कि उन्हीं के मन में ज़्यादा आ रहा है कि भाई एक चांस ले लेते हैं, नहीं तो ये जनरल रीडिंग है, ओवरऑल आप दोनों की भी एनर्जीज हो सकती हैं, जहाँ पे एक चांस लेना चाह रहे हैं। जैसे होता है ना कभी कभी हम कहते हैं चलो भाई किस्मत आजमा लेते हैं, तो वैसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए एंड नवंबर के लिए four of wands reverse and bouquet के कार्ड्स कहते हैं कि किसी लेवल पे चीज़ें सुधर रही हैं। हालांकि देखिए मैं आपके कार्ड्स देखूं तो आपके Partner का बहुत एक ब्लंट, बहुत एक स्ट्रेट फॉरवर्ड या टॉन्टिंग वाला कम्युनिकेशन रह रहा है, आप हर्ट हो रहे हैं, लेकिन आप दोनों की कंबाइंड एनर्जीज हैं जहाँ पे आप लोग चीज़ों को इम्प्रूव करना चाह रहे हैं, चीज़ों को सुधारना चाह रहे हैं, एक दूसरे को सरप्राइज करना चाह रहे हैं। हो सकता है कि आप लोग एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करना चाहें, उसके बारे में बात करें, और ये भी पॉसिबिलिटी है कि बात तो कर रहे हैं लेकिन कहीं कुछ मटेरियलाइज नहीं हो रहा, कॉन्क्रीट लेवल पे चीज़ें नहीं हो रही हैं, लेकिन यस आप दोनों के ही मन में इंडिविजुअल लेवल पे, या फिर हो सकता है अगेन एक दूसरे से बात कर रहे हैं, मिलना चाह रहे हैं, कनेक्ट करना चाह रहे हैं एक दूसरे के साथ, कुछ के लिए भी हो सकता है वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं फिर से मैं कहूँगी एनर्जीज कंबाइन थोड़ी सी ठीक रहती हुई दिख रही हैं, लेकिन कुछ मुझे खास मटेरियलाइज नहीं होता हुआ दिख रहा। जनरल रीडिंग है तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी लेवल पे मिल रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं, एंड कुछ के लिए हो सकता है अगेन चाह रहे हैं लेकिन हो नहीं पा रहा है। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।